प्यारे बच्चों और दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों के सामने रीजनिंग की बहुत ही इंपॉर्टेंट और शानदार वीडियो लेकर इस वीडियो में दोस्तों हम लोग टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। ये जो टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन है वो आपके SSC, railway, CTET, UP police constable, BEd, RPF और भी बहुत सारे जो गवर्नमेंट जॉब के एग्जाम के एंट्रेंस के एग्जाम होते हैं उन्हीं में पूछे जाते हैं। तो इसमें आपको हर लगभग हर चैप्टर से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। वो सीटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन हो, ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन हो, एज प्रॉब्लम का क्वेश्चन हो, पंक्ति वाला क्वेश्चन हो। दोस्तों आपका देखिए यहाँ पर वेन डायग्राम का भी क्वेश्चन दिख रहा होगा, इस तरीके का दर्पण वाला क्वेश्चन हो या फिर इस तरीके का मिसिंग वाला क्वेश्चन हो या और भी बहुत सारे नंबर एनोलॉजी, शब्द एनोलॉजी, कोडिंग, डिकोडिंग, सभी टाइप के क्वेश्चन इस वीडियो में देखने को मिलेंगे। इजी लेवल के क्वेश्चन भी हैं और हार्ड लेवल के भी क्वेश्चन है, तो लास्ट तक बने रहिएगा, ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन शब्द एनोलॉजी से रिलेटेड है, तो इसका आंसर आप लोग कमेंट कीजिए क्या होगा। कह रहा है कि नॉर्वे का संबंध जैसे ओस्लो से है वैसे ईरान का संबंध किससे होगा। नॉर्वे और ओस्लो, नॉर्वे है क्या? कुछ बच्चे तो यही नहीं जानते होंगे तो नॉर्वे है क्या। नॉर्वे देखिए दोस्तों एक देश है, क्या है, जैसे भारत एक देश है वैसे नॉर्वे भी एक देश है, और ओस्लो जो है इस नॉर्वे की राजधानी है। तो ऐसे ही ईरान भी एक देश है, तो हमें पता करना है उसकी राजधानी क्या होगी, वहीं यहाँ पे हम रख देंगे, आपका काम हो जाएगा। तो अब आपको पता होना चाहिए ईरान की राजधानी है क्या, तब ना करेंगे। तो ईरान तो आजकल बहुत ज़्यादा पॉपुलर देश हो चुका है, तो पता ही होगा ईरान की राजधानी के बारे में। चलिए बताइए, मास्को है, बगदाद है, मैड्रिड या तेहरान है? तेहरान। जो बच्चे कमेंट किए हैं वो अपना देख लेंगे, चेक कर लेंगे क्या तेहरान उन्होंने कमेंट किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका देखिए जिसका आंसर आता रहेगा आप कमेंट करते रहिएगा, उससे मुझे ये पता चलेगा दोस्तों कि आपको किस लेवल तक की वीडियो की ज़रूरत है, ठीक है, उस हिसाब से मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा। यहाँ पे कह रहा पैंतीस का संबंध जैसे चार से वैसे संतावन का संबंध किससे होगा। पैंतीस का चार से संबंध कैसे हो सकता है? पैंतीस का चार से संबंध कैसे हो सकता है? देखिए पैंतीस में सात या पाँच के अलावा तो किसी से भाग नहीं जाएगा, तो अगर हम पाँच से भाग देते हैं तो सात आएगा और सात से भाग देते हैं तो पाँच आएगा, दो ही नंबर आएगा। तो सात से चार बनाएंगे तो तीन घटाना पड़ेगा, पाँच से चार बनाएंगे तो एक घटाना पड़ेगा। क्या ये लॉजिक इसमें काम करेगी? जैसे संतावन है, संतावन में ना पाँच से भाग जाएगा ना ही सात से भाग जाएगा, तो ये लॉजिक तो लगेगी नहीं। तो फिर क्या करेंगे, इसको काटिए गलत। देखिए पैंतीस के अगर दोनों अंकों को हम जोड़ दें जैसे तीन और पाँच को, तो आपका आठ हो जाएगा, और इसमें मैं दो से भाग दे दूँ तो क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। ऐसे ही संतावन में यही काम करूँ, दोनों अंकों को जोड़ दूँ, सात पाँच बारह हो जाएगा, और दो से मैं भाग दे दूँ तो दो से कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। ये आपका आंसर हो जाएगा। देखिए तो option B is the right answer. Next देखते हैं, नेक्स्ट सीरीज़ का क्वेश्चन है। यहाँ पर कह रहा है कि दोस्तों मिसिंग संख्या क्या होगी। मिसिंग संख्या, ये सीरीज़ थोड़ा सा अलग थलग है, एकदम अलग थलग है, क्योंकि इसका जो पैटर्न बन रहा है वो बिल्कुल डिफरेंस है। देखिए कैसे, यहाँ पर देखिए जीरो चार अट्ठारह अड़तालीस एंड हंड्रेड है। वैसे तो आमतौर की जो सीरीज़ होती है उसमें हम क्या करते हैं, हम चेक करते हैं कि किस पैटर्न में ये बढ़ रही है। जैसे जीरो से चार हो रही है तो प्लस चार हो रहा है, चार से अट्ठारह हो रही है तो प्लस चौदह हो रहा है, चौदह से अड़तालीस हो रही है तो प्लस तीस हो रहा है, अड़तालीस से हंड्रेड हो रही है तो प्लस फिफ्टी टू हो रहा है। तो इसमें कहीं कोई लॉजिक कंसेप्ट काम नहीं कर रही है दोस्तों। देखिए, क्योंकि जो बढ़ना चाहिए वो एक सीरियल क्रम में बढ़ना चाहिए। अगर चार चार बढ़ रहा है तो चार चार बढ़े, या चार आठ बारह इस तरीके से बढ़ा, चार के गुणक के रूप में बढ़ा तो वैसे बढ़े, दो के स्क्वायर के रूप में बढ़ा तो उस हिसाब से बढ़ना चाहिए। लेकिन यहाँ पर कुछ समझ में नहीं आ रहा कि किस पैटर्न में बढ़ रही है। तो इस सीरीज़ को दूसरे टाइप से सॉल्व करेंगे, एकदम अलग, एकदम न्यू ट्रिक दोस्तों। देखिए कैसे सॉल्व करते हैं। जैसे ज़ीरो को हमें लाना है, ज़ीरो को लाने के लिए हम क्या करेंगे, एक को उठाएंगे, उसका क्यूब करेंगे और इसी का स्क्वायर इसमें से घटा देंगे, ज़ीरो आ जाएगा। कोई दिक्कत यहाँ तक, क्योंकि एक का क्यूब भी एक आएगा, एक का स्क्वायर भी एक आएगा, तो एक में से एक घटाएंगे ज़ीरो आ जाएगा। फिर क्या करेंगे, दो का क्यूब करेंगे और दो का स्क्वायर करके घटाएंगे तो हमारा चार आ जाएगा। देखिए दो दूना के चार दूना के आठ होगा, दो दूना के चार, आठ में से चार घटेगा चार आ जाएगा। ऐसे ही तीन का क्यूब माइनस तीन का स्क्वायर करेंगे तो आपका अट्ठारह आ जाएगा। ऐसे ही चार का क्यूब माइनस चार का स्क्वायर करेंगे तो आपका अड़तालीस आ जाएगा। ऐसे पाँच का क्यूब माइनस पाँच का स्क्वायर करेंगे तो आपका हंड्रेड आ जाएगा। अब देखिए पैटर्न क्या बना, एक दो तीन चार पाँच, नेक्स्ट छः होगा और इसका क्यूब करेंगे और इसी को स्क्वायर घटा देंगे तो छः छः को छत्तीस, छः का दो सौ सोलह में से अगर हम छत्तीस घटाते हैं तो घटा कर देख लीजिए ज़ीरो और ग्यारह का मतलब आठ, एक सौ अस्सी आ जाएगा। यही आपका आंसर हो जाएगा। देखिए option B is the right answer. मज़ेदार क्वेश्चन था कि नहीं था। नेक्स्ट, ये तो बहुत इजी क्वेश्चन होता है। इसमें हमें बस एक चीज़ समझ लेना है, समझ ये लेना है कि जो भी चीज़ बनेगी वो खुद को बार बार रिपीट करने लगेगी। जैसे मान लीजिए कि अगर ए बी सी बन गया तो खुद A B C, A B C इस तरीके से आपका A B C, A B C repeat करता रहेगा। इतना तो पता है आपको इस टाइप के क्वेश्चन में। तो कहीं कहीं स्मॉल लेटर भी दिया रहता है, कहीं कहीं कैपिटल लेटर भी दिया रहता है, कहीं ए बी सी भी दिया रहता है, कहीं दूसरे फॉर्म में भी दिया रहता है, लेकिन ट्रिक सारी वही काम करती है, कोई अलग थलग काम नहीं करती। अब यहाँ पर हम चलेंगे क्वेश्चन में। वैसे तो आमतौर से मैं कहता हूँ कि इसमें तीन, तीन, चार और पाँच के रूप में डिवाइड करके पार्ट में बांट दीजिए, तीन चार पाँच के पार्ट में बांट करके उस हिसाब से लॉजिक कंसेप्ट जो भी रहेगा वो ढूंढेंगे। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा अलग है। अलग ये है कि इसमें ये तीन चार पाँच का ग्रुप नहीं बट पाएगा, थोड़ा सा और बढ़ करके बटेगा। कैसे, देखिए यहाँ पर एल से स्टार्ट हो रहा है तो उस हिसाब से फिर हम अगला एल ढूंढेंगे तो ये आपका अगला एल दिख रहा है, तो उससे पहले ही हम इसको बांट देंगे क्योंकि एल से फिर अगला भी स्टार्ट होगा। सेम काम आगे भी वही करना है, यहाँ पर एल है, एल से पहले हम बांट देंगे, ठीक। फिर एल से स्टार्ट होगा तो फिर आगे एल नहीं दिख रहा है, आगे एल नहीं दिख रहा है, तो एल से पहले हम देखेंगे क्या था, यहाँ पे पी था, तो यहाँ पर हम पी देखेंगे, यहाँ पर पी दिख रहा है, ठीक है। तो पी के बाद यहाँ पर बांट देंगे, यानी उसके आगे एल ही आएगा, तो उसके आगे जब एल आएगा तो हम एल लगा ही देते हैं, हमें पता ही है। और पी से पहले क्या आएगा, तो पी से पहले लाने के लिए हम पीछे आकर के देखेंगे जहाँ पी है उससे पहले क्या आया हुआ है, पी से पहले यहाँ पर यू आया है तो यू यहाँ पर हम रख देंगे। और उसके बाद फिर एल है, एल से पहले क्या आएगा तो वो तो पता ही है पी आएगा। फिर यहाँ से टी से पहले क्या आएगा तो यहाँ से टी से पहले यहाँ पर देखिए बी दिया हुआ, बी रख दीजिए, काम खत्म हो चुका, एकदम ईजी था, कुछ था नहीं। यानी आपने फिल किया बी पी यू और एल, बी पी यू और एल, तो देखिए बन क्या रहा है, L U B T U P, L U B T U P, L U B T U P, L U B T यूपी मैंने क्या कहा, खुद को बार बार फिर वो रिपीट करने लगेगा, इससे और इजी होता है समझना इसको। चलिए देखिए B is the right answer. Next यहाँ पर क्या है, मिसिंग अल्फ़ाबेट तीन तीन ठो है, तीन तीन है, तो सबका एक एक उठाएंगे। देखिए एफ आई एल पहले लेकर के चलेंगे तो हमें पहला मिलेगा, सबका पहला पहला लेके चलेंगे तो पहला मिल जाएगा, ठीक है। ऐसे क्या करेंगे फिर दूसरा दूसरा एल एन पी क्या है, एल एन पी है तो दूसरा मिल जाएगा। इसी तरीके से पी एस वी है, क्या है, पी एस वी है तो ये तीसरा मिल जाएगा। तो इसमें सबसे बेस्ट तरीका है कि ए टू जेड आप एक से छब्बीस तक याद कर लीजिए सीरियल क्रम, अगर याद कर लिए तो एकदम आसान है। कैसे देखिए एफ छः पे होता है, आई नौ पे होता है, एल बारह पे होता है। अब ये किस क्रम में बढ़ा है वो देखिए, छः तीन हो रहा है प्लस नौ से बारह बना है तो इसमें भी तीन प्लस हो रहा है, तो नेक्स्ट में भी प्लस तीन होगा तो बारह तीन पंद्रह हो जाएगा, पंद्रहवें स्थान पर होता है। एक चीज़ और करना है आपको, थोड़ा सा ऑप्शन की तरफ दिमाग लगाते हुए चलना है। उससे क्या फ़ायदा होगा कि आगे की ये सारी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी अगर पहले ही क्रम में मिल गया तो। देखिए पहले ही में मिल गया है, देखिए इसी में सिर्फ पहले स्थान पर ओ है तो ओ आर वाई आएगा। आप ऐसी गलती मत कीजिएगा कि आगे चल के टाइम बर्बाद करने लगे कि चलिए ये दोनों देख लें सही है कि नहीं, क्योंकि जब इसी में ओ है किसी में है ही नहीं और हमारा पहला ओ मिला है तो फिर क्यों टाइम बर्बाद करेंगे, उसी पे टिक लगाएंगे, एग्जाम में आगे बढ़ जाएंगे। लेकिन हो सकता है इसमें भी दे दे, जरूर नहीं कि एग्जामिनर ऐसा करे। देखिए हालांकि यूपी कांस्टेबल का क्वेश्चन है, देखिए दो हज़ार अठारह का पूछा हुआ, तो क्या करेंगे इसमें भी वही काम कर सकते हैं। आप मान लीजिए कि इसमें भी ओ दे दिया तो फटाफट वही काम करेंगे, जैसे बारह कर दिए, यहाँ पर एन चौदह पर है, पी सोलह पर, तो यहाँ पर देखिए बारह दो चौदह दो सोलह दो दो इंक्रीज कर रहा है तो यहाँ पर अट्ठारह हो जाएगा, अठारहवें स्थान पर आर होता है। इसी तरीके से पी सोलह पर होता है, एस उन्नीस पर होता है और वी आपका जो है दोस्तों कितने पर होता है, बाईस पर होता है। तो यहाँ पर देंगे सोलह तीन उन्नीस, उन्नीस तीन बाईस, बाईस और तीन कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा और वाई हो जाएगा, यानी ओ आर वाई आ गया। देखिए आर ओ वाई हो गया काम। तो सेकेंडों में ऐसे दोस्तों सॉल्व कर लेंगे, कोई टाइम नहीं लगेगी। और उंगली पे गिनने जाएंगे तो बहुत दिक्कत होगी, रफ पे करने जाएंगे बहुत दिक्कत होगी। यहाँ पर ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है, ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन कड़ियाँ जोड़ के करेंगे, सेकेंडों में क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। क्या कह रहा है कि ए सी के पिता हैं और डी बी का पुत्र है। कह रहा है कि ए जो है देखिए कैसे कड़ियाँ जोड़ेंगे, ए सी के क्या है, पिता है, ठीक। आगे कह रहा है ए सी से रिलेशन फिर नहीं है, फिर कह रहा है डी बी का पुत्र है, तो डी और बी का हम अलग इंडिकेट करेंगे इस तरीके से, डी बी का क्या है, पुत्र है, पुत्र है। चलिए ठीक है, आगे पढ़ते हैं। ई कह रहा है ए का भाई है, अब यहाँ पर ई कोई आ गया, इस ए का क्या कह रहा है, इसको भाई बता रहा है। सेम ऐसे ही करना है आपको, अभी देखिए कितना आसानी से निकल रहा है। आगे कह रहा है यदि सी डी की बहन हो, आगे कह रहा है कि ये जो सी है इस डी की क्या हो, बहन हो, तो बी का ई से क्या संबंध है, बी का ई से क्या संबंध है, यानी बी जो है इस ई की क्या लगती है, कहने का क्या मतलब है, बी ई की रिश्ते में क्या लगती है। तो चलिए यहाँ से समझते हैं। देखिए ए सी का पिता है और सी डी की बहन है, तो इससे ये पता चल गया डी और सी भाई बहन है। डी और सी क्या है, भाई बहन है, क्योंकि डी ऑलरेडी बता रहा है कि बी का पुत्र है, इससे ये पता चल रहा है कि ये क्या है, मेल है और ये क्या है, सी फीमेल है, यानी भाई बहन हो गए।
और ए जब सी का पिता हो गया तो इस डी का भी पिता होगा, होगा कि नहीं होगा। अब इसी तरीके से यहाँ पर देखिए, डी जब बी का पुत्र है तो चूंकि ये बी अब क्या होगी, चूंकि ए पिता हो चुका है तो बी क्या होगी, माता होगी, यानी कि ये क्या होगी, फीमेल होगी। फीमेल पर हम माइनस लगा लेते हैं और ए मेल वाले पे प्लस लगा लेते हैं। वही काम यहाँ पर भी सी बहन है तो इस पर माइनस लगा लेते हैं, डी वाले पर प्लस लगा लेते हैं, इससे समझने में और आसानी हो जाएगी। तो यहाँ पर बी डी की क्या होगी, माता होगी, क्योंकि ए जो है डी का पिता है तो बी माता ही होगी, डी भी तो, बी भी तो पिता होगा नहीं। ये कंफ्यूजन करने के लिए डी को बी का पुत्र बना दिया है कि अब आप कंफ्यूज में पड़ जाएंगे, दो दो पिता कैसे होंगे, ऐसी बात नहीं है। ये माता होगी जब पिता ऑलरेडी ए मौजूद है तो बी माता, जब बी डी की माता होगी तो सी की भी माता होगी, क्यों, क्योंकि डी सी भाई बहन है। तो इससे ये पता चल गया ए बी क्या है, ए बी क्या है, पति पत्नी है, तो ये पत्नी है, ठीक है। तो अब मान लीजिए ए आप खुद हैं, ए को आप खुद, ई को जो है आप खुद मान लीजिए, ई आप खुद हैं और ए आपका भाई है, ये देखिए ई का भाई ए है तो ए आपका भाई है। आप अपने भाई की पत्नी को क्या कहेंगे, बी क्या है, ए की पत्नी है, तो वही तो बात हुई, तो आप कहेंगे कि भाभी कहूँगा, तो हो गया काम, भाभी होगी और क्या होगी, ई बी क्या होगी, ई की भाभी होगी। Option A is the right answer. मैंने क्या कहा, कड़ियाँ जोड़ के करेंगे दोस्तों, सेकंड समझाने में टाइम जो लग रही है लगेगी नहीं, एग्जाम में बैठेंगे तो बस इस तरीके से फटाफट किए सेकेंडों में सॉल्व। यहाँ पर क्या कह रहा है कि मिसिंग संख्या क्या होगी या मिसिंग नंबर क्या होगा, तो सिंपल सा रूल है इसका, आप जानते हैं कि जैसे आठ सात चार है उसी से हमें देखना है सोलह कैसे आया, नौ छः तीन है उसी से देखना है बीस कैसे आया, तो वही लॉजिक कंसेप्ट लगाएंगे और यहाँ पर एक्स मान लेंगे, एक्स मान करके देखेंगे एक्स आठ छः से कैसे ये चौदह आया, एक समीकरण बनेगा और एक्स का मान हम निकाल लेंगे, बस हो गया काम। चलिए फटाफट कर लेते हैं। अब देखिए आठ सात चौदह से सोलह कैसे आ सकता है, जोड़ लीजिए आठ सात पंद्रह, पंद्रह और चार उन्नीस होगा, सोलह होगा नहीं, अगर तीन घटा दे तो सोलह आ जाएगा। चलिए ये काम यहाँ पर करते हैं, नौ छः पंद्रह, पंद्रह तीन अट्ठारह होगा, अट्ठारह में से तीन घटाएंगे तो पंद्रह आ जाएगा, बीस नहीं आएगा, ये काम नहीं कर रही है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। आप एक काम कीजिए, आठ और सात को एक काम कीजिए, गुणे कर दीजिए और चार से इसमें भाग दे दीजिए। कहेंगे भाग देंगे तो चार दूना आठ हो जाएगा, सात दूना के चौदह आएगा, लेकिन लाना है सोलह तो दो जोड़ दीजिए, सोलह आ जाएगा। यही काम इसमें भी करना है। कुछ चीज़ें ज़बरदस्ती अपनी तरफ से करनी पड़ती है, जैसे मैंने यहाँ पे ज़बरदस्ती दो को जोड़ा है, क्यों, क्योंकि हमें सोलह लाना था, चौदह नहीं लाना था। तो वही लॉजिक इसमें ट्राई करके देखेंगे तभी जा कर के आगे काम करना है, ठीक है, ऐसे नहीं अंदाजी तुक्का मारना है। तो फिर क्या करेंगे, नौ का छः में गुणा करेंगे इन दोनों का, देखिए ये दोनों है तो बटे में फिर तीन कर देंगे तो तीन तरीके नौ हो जाएगा, छः तरीके अट्ठारह हो जाएगा। अब इसमें भी जैसे दो जोड़े हैं, इसमें भी दो जोड़ देंगे, देखिए बीस आ गया, बिल्कुल राइट हम जा रहे हैं। अब यहाँ पर भी वही काम करें, एक्स गुणे आठ कर देना है, क्या करना है, एक्स गुणे आठ कर देना और बटे में छः लिख देना, और ये बराबर किसके होगा, चौदह के होगा, बिल्कुल चौदह के बराबर नहीं होगा, किसके बराबर होगा, इसमें चौदह में दो चौदह तो दो प्लस करके आया होगा, देखिए अट्ठारह प्लस दो करके बीस आया है, चौदह प्लस दो करके सोलह आया, तो यहाँ पर बारह होगा तभी तो दो प्लस करके चौदह आया होगा, यानी इनको सॉल्व करने पर ये बारह के बराबर आएगा, तो ये चीज़ हमें कैंसिल कर देनी, सिर्फ बारह लिख देना, वरना कुछ बच्चे यहाँ पे चौदह रख के सॉल्व करेंगे तो आंसर गलत आ जाएगा। यही कन्फ्यूज़न है सारी चीज़ें दोस्तों, जिसको आपको समझना है बारीक से बारीक चीज़ें, ठीक है। अब चलिए काट लीजिए, देखिए तो यही काटेंगे चार से तो चार दूना के आठ, ये काटेंगे चार तीन बारह, दो से काटेंगे तीन बार जाएगा, ये तिरिया गुणा का तीन तरीके नौ हो जाएगा, यानी एक्स बराबर नौ Option A is the right answer. चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ये क्या है, सीटिंग, दिशा और दूरी का। दिशा दूरी की थोड़ी सी जानकारी दे दूँ। दाईं साइड पूरब होता है, बाईं साइड पश्चिम होता है, नीचे दक्षिण होता है, ऊपर उत्तर होता है। हालांकि हर वीडियो मैं देता रहता हूँ, लेकिन मैं सोचता रहता हूँ जो नए बच्चे हैं वो मेरी वीडियो देख रहे हैं वो अभी जाने। तो ये आपकी बीच वाली दिशा को क्या कहते हैं, उत्तर पूरब के बीच की दिशा को उत्तर पूरब, दक्षिण पूरब के बीच की दिशा को दक्षिण पूरब, दक्षिण पश्चिम के बीच की दिशा को दक्षिण पश्चिम और उत्तर पश्चिम के बीच की दिशा को उत्तर पश्चिम कहा जाता है। काम हो गया। चलिए फटाफट क्वेश्चन को पढ़ते हैं। कह रहे हैं कि ममता पश्चिम की ओर चौदह मीटर चलती है। ममता पश्चिम की ओर, पश्चिम किधर है, इधर है। कह रहा है कि चौदह मीटर चलती है, ठीक। कह रहा है कि फिर दाईं ओर मुड़ती है और चौदह मीटर चलती है, फिर दाईं ओर मुड़ रही है। देखिए पश्चिम दिशा में जाएंगे और दाईं ओर मुड़ेंगे तो कहाँ जाएंगे, नीचे जाएंगे कि ऊपर जाएंगे? दिमाग में लगाइए, ऊपर जाएंगे। तो फिर कह रहे हैं कि चौदह मीटर चलती है, ठीक। और फिर बाईं ओर मुड़ती है और कह रहा है कि दस मीटर चलती है। अब उत्तर दिशा में है, जब उत्तर दिशा में आप जाएंगे तो जिधर मुड़ने के लिए कह रहा है आप अपने उधर ही मुड़ेंगे, बाएं मुड़ने के लिए कह रहा है आपने बाएं मुड़ेंगे, दाएं मुड़ने के, क्योंकि उत्तर दिशा में सेम आपका डायरेक्शन होता है, उत्तर दिशा में सेम आप ही का दायां बायां होता है। तो बाईं ओर मुड़ने के लिए कह रहा है तो बाईं ओर मुड़ेंगे और कितना चलने के लिए कह रहा है, दस मीटर चलने के लिए कह रहा है। आगे कह रहा है कि पुनः अपनी बाईं ओर मुड़कर वो चौदह मीटर चलता है। देखिए ये फिर पश्चिम में आ गए और पश्चिम में बाईं ओर मुड़ेंगे तो नीचे जाएंगे, तो कह रहा है कि फिर क्या कह रहा है, चौदह मीटर चलता है। अब कह रहा है उसके प्रारंभिक बिंदु और अंतिम स्थिति के बीच की न्यूनतम दूरी ज्ञात कीजिए। मान लीजिए यहाँ पे पहुँच गया, पहले यहाँ था, तो यही दूरी पूछ रहा है कि यहाँ से यहाँ तक ये जो दूरी है वो कितनी होगी। अब यहाँ से समझिए, देखिए ये चौदह है, ये भी चौदह है, आमने सामने की भुजा क्या है, बराबर है, तो ये ठीक एकदम इसके सामने हो जाएगा क्योंकि दोनों चौदह चौदह बराबर हो गए हैं, तो ये दिक्कत तो सॉल्व हो गई, यही दूरी हमें निकालनी है, इतना क्लियर हो गया। अब ये आ, सामने वाला दस है तो ये भी दस होगा कि नहीं होगा, कोई यहाँ पर दिक्कत आयत बन जाएगा, आमने सामने की भुजा बराबर हो जाएगा। और यहाँ से यहाँ तक आपने चौदह जाना है पहले ही ऑलरेडी, तो दोनों को जोड़ लीजिए, दस प्लस चौदह, यही आपका आंसर हो जाएगा, यानी चौबीस मीटर। देखिए ऑप्शन कहाँ है, C is the right answer. Next यहाँ पर क्या है, <clears throat> पंक्ति वाला क्वेश्चन है। कह रहे सैंतीस लड़कियां एक पंक्ति में स्कूल की इमारत की ओर मुख करके खड़ी हैं। क्या सैंतीस लड़कियां हैं, मान लीजिए कि यहाँ पर स्कूल की क्या है, इमारत है, क्या है, स्कूल की इमारत है, इधर ही मुख करके सैंतीस लड़कियां हैं, तो सैंतीस को हमें बनाना नहीं है, बस मैं बता रहा हूँ, ठीक है, खड़ी हैं। अब यहाँ पर दाएं बाएं का मैटर है, तो जिधर आपका दायां उधर ही दायां लेंगे, जिधर आपका बायां उधर ही बायां लेंगे। इससे क्या होगा, क्वेश्चन को सॉल्व करने में आसानी होगी, कहीं कन्फ्यूजन वाली बात नहीं बनेगी, ठीक है। दायां बायां आपने ले लिया। जब उत्तर दिशा में कोई चीज़ रहेगी तो वैसे ही ऑलरेडी दायां बायां आपका दायां बायां हो जाएगा। आगे क्या कह रहा है कि आयशा बाएं छोर से पंद्रहवें स्थान पर है। आयशा नाम की बायां छोर इधर है, इधर से कह रहा है कि पंद्रहवें स्थान पर आयशा है। यहाँ पर कौन है, आयशा है पंद्रहवें स्थान पर, ठीक। इस तरीके से आपने लिख लिया। आगे कह रहा है यदि उसे छः स्थान दाईं ओर स्थानांतरित कर दिया जाए, कह रहा है कि छः स्थान दाईं ओर, यानी कि यहाँ थी फिर दाईं ओर इसे स्थानांतरित करने के लिए ये कह रहा है कि छः स्थान और इसको दाईं ओर फेंक दिया जाए, आगे कर दिया जाए। तो अब बताइए दाईं ओर छः स्थान आगे कर देंगे तो पहले पंद्रह थी, छः स्थान और आगे कर दिए तो अब चौथे स्थान पर हो गई पंद्रह, छः इक्कीसवें स्थान पर हो गई बाईं ओर से, बाएँ छोर से अब इक्कीसवें स्थान पर हो गई। तो कह रहा है कि तो दाएँ छोर से उसका स्थान क्या होगा, पूछ रहा है कि इस छोर से ये स्थान क्या होगा। टोटल नंबर है छात्रों की सैंतीस, ठीक है। बाएँ छोर से इसका स्थान है इक्कीसवां, दाएँ छोर से पूछे तो इक्कीस को घटा करके प्लस वन, ये बहुत ज़रूरी है प्लस वन करना। जब उल्टी एक तरफ से एक दिशा से दिया रहे नंबर और दूसरी दिशा से पूछे तो उसको घटा करके एक हर हाल में जोड़ देना है। तो यहाँ पर देखिए सोलह प्लस वन इक्वल्स टू सत्रह, सत्रह ऑप्शन में दिया हुआ नहीं दिख रहा है, तो नॉन ऑफ दिस जो दिखा हुआ है उसी पे हम टिक लगाएंगे और नेक्स्ट देखेंगे। सीटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन है, इसको ध्यान से पढ़िए, थोड़ा सा इंग्लिश लैंग्वेज इसमें है तो मैंने वहाँ से क्वेश्चन को उठाया उस बुक से जहाँ पे इंग्लिश हिंदी दोनों में दिया हुआ था, तो उससे घबराने की ज़रूरत नहीं है, मैं हिंदी वाला ही पढ़ूंगा, आपको कोई कन्फ्यूज़न होने वाली नहीं है, ठीक है। बस ध्यान से सुनिए, समझिए कैसे इसको सॉल्व किया जाता है। कह रहा है कि सात लड़के A B C D E F G एक पंक्ति में खड़े हैं, सात लड़के हैं, अभी लिखेंगे नहीं उनका नाम, सिर्फ यहाँ पे दिखा रहा हूँ इस तरीके से, एक दो तीन चार पाँच छः सात लड़के इस तरीके से खड़े हुए हैं। तो हम हमेशा क्या करेंगे, इनको उत्तर दिशा की तरफ इनका मुख मान करके चलेंगे। उसका फ़ायदा क्या होता है मैं बता रहा हूँ, जो आपका दायां होगा उनका दायां होगा, जो आपका बायां होगा उनका बायां होगा। यानी आप अपने दाएं तरफ दायां लिखेंगे, आप अपने बाएं तरफ बायां लिखेंगे। ये होता उत्तर दिशा में मानने का फ़ायदा। बात ख़त्म। चलिए पहला सेंटेंस क्या कह रहा है, जी ए और ई के बीच में है। जी को कह रहा है, जी को ए और ई के बीच में है, ठीक है। ऐसी कंडीशन भी बन सकती है और ऐसी भी तो कंडीशन बन सकती है, हो सकता है ई इधर हो जी बीच में तब भी रहेगा। देखिए अब क्या कह रहा है कि ए और जी के बीच में है, जी जो है ए और ई के बीच में है, जी और ए और बी ई के बीच में है, जी ए और ई के बीच में है, दो कंडीशन बनेगी, दोनों को लेकर के चलेंगे, हम देखेंगे कौन सा सही है कौन सा गलत, ठीक। ऊपर नीचे मैंने लिख दिया। तो इस तरीके से भी आपको चेक करना है, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि आप अगर इसको लेकर चलेंगे वो गलत हो सकता है, उसको लेकर, तो इसलिए दोनों एक साथ लेकर के चलिए, क्या दिक्कत है, सेकंडों का काम है, टाइम नहीं लगेगी। देखिए कैसे आगे कह रहे हैं एफ और ए के बीच में एक लड़का, एफ और ए, यहाँ पर मान लीजिए ए था तो एफ और ए के बीच में एफ को यहाँ पर रखेंगे और बीच में एक लड़के की जगह बना देंगे। सेम काम यहाँ पर भी करेंगे, एक लड़के की जगह बना देंगे और एफ को यहाँ पर लिखेंगे, तो इससे ये पता चलेगा एफ और ए के बीच में एक लड़का है। आगे चलिए, आगे कह रहा है ई और सी के बीच में दो लड़के हैं, ई और सी के बीच में, तो ई यहाँ पर है, तो दोस्तों सी को अगर हम यहाँ पर रखेंगे तभी ई और सी के बीच में दो लड़के आएंगे। सेम काम यहाँ पर भी करना है, यानी सी को हम कहाँ रखें, सी को हम कहाँ रखें, क्या कह रहा है एफ ई और सी के बीच में, ई और सी के बीच में, तो सी को हम यहाँ पर रखेंगे तभी ई और सी के बीच में यहाँ पर भी दो लड़के आएंगे। तो यानी कि सी को जो एक ठो लड़कों की जगह खाली थी यहीं पर भी हमें सी को रख देना है, तभी ई और सी के बीच में जो सेंटेंस कह रहा है ई और सी के बीच में दो लड़के हैं, दो लड़के आ जाएंगे। दोनों तरफ सही सही चल रहा है अभी मामला। चलिए आगे पढ़ते हैं। कह रहा है डी एफ के ठीक दाईं ओर बैठा है, डी जो है एफ के ठीक, यानी एफ के ठीक दाईं ओर डी बैठा हुआ है, एकदम ठीक दाईं ओर बनाना है, तो एफ के ठीक दाईं ओर वाला हिस्सा तो सी बैठा है यहाँ पर, तो डी को अगर यहाँ पर रखते हैं तो एफ के ठीक बाईं ओर हो जाएगा। अगर यहाँ पर हम डी को रखते हैं तो ये एफ के ठीक दाईं ओर आ जाएगा, यानी कि ये वाला आपका सही निकला और ये वाला गलत हो गया। तो क्या करेंगे, यहीं पे हमारा मामला सेट हो चुका है, इसको गलत काट दीजिए, अब उसको लेके चलेंगे। ठीक है, चलिए आगे क्या कर रहा है, सी और बी के बीच में तीन लड़के हैं। सी और बी के बीच में, मान लीजिए सी यहाँ पर है तो बी को जब तक यहाँ पर नहीं रखेंगे, इन दोनों के बीच में तीन लड़के आएंगे नहीं। अगर बी को यहाँ पर रख देते हैं तो इन दोनों के बीच में दो लड़के आएंगे, तीन नहीं आएंगे, जबकि तीन लड़के कह रहा है, तो यहाँ पर तीन लड़के आ रहे हैं, तो बी को हम क्या करेंगे, इधर इस साइड रखेंगे। सारी बातों को ध्यान में रख करके काम करना है, ऐसे अंदाजी नहीं रख देना है। ठीक हो गया काम। आगे कह रहा है क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बाएं से दूसरा कौन है, तो बायां इधर था तो बाएं से दूसरा कौन होगा, बाएं से पहला बी है, दूसरा ई है, option C is the right answer. Next, सारे क्वेश्चन मज़ेदार है दोस्तों, अपने आप में बहुत ही इंटरेस्टिंग है। यहाँ पर कह रहा है तीन सौ चौबीस गुणे एक सौ पचास, क्या कह रहा है, तीन सौ चौबीस गुणे एक सौ पचास बराबर चौवन, दो सौ इक्यावन गुणे चार सौ दो बराबर अड़तालीस तथा पाँच सौ तेईस गुणे दो सौ छियालीस बराबर एक सौ बीस हो तो छः सौ इक्यावन गुणे तीन सौ पैंतालीस बराबर क्या होगा। यहाँ पे तीन तीन तो दिया हुआ है, हमें दो ही काफ़ी है, क्या ज़रूरत है तीसरे की, फालतू में दिमाग ख़राब करेगा। तो इसको खत कट कर दीजिए, एग्जाम में कहीं पर भी दिया इसको कट करिए, हटाइए। हम दो ही से यहाँ पे लॉजिक निकाल लेंगे। क्या कह रहा है, तीन सौ चौबीस गुणे एक सौ पचास बराबर क्या है, चौवन। चौवन कैसे आएगा, देखिए तो जोड़ने घटाने पर आ नहीं रहा है, तो क्या करेंगे, अंकों का खेल खेलेंगे। अंकों का क्या करेंगे, इनके अंकों को जोड़ देंगे, गुणा है गुणा बनाएंगे, एक सौ पचास के भी अंकों को क्या करेंगे, जोड़ देंगे। अब इसको सॉल्व करते हैं, देखते हैं क्या आ रहा है। ठीक है, यहाँ पर चार दो छः, छः तीन नौ गुणे छः बराबर चौवन, बिल्कुल सही चल रहे हैं हम। चलिए यहाँ पर वही काम करते हैं, जैसे दो सौ इक्यावन है तो two plus five plus one, इसलिए हम दूसरे में ट्राई करके ये देखेंगे क्या ये हमने जो लॉजिक कंसेप्ट लगाई है क्या वह बिल्कुल सही है कि नहीं। तो इसीलिए दूसरा काफ़ी है, तो तीसरे की क्या ज़रूरत है, तीसरे में भी यही काम करना पड़ेगा, तो हमें टाइम बचाना है एग्जाम में, बस दूसरे में हम देख लेंगे क्या हमने सही किया है कि नहीं। Four plus zero plus two, ठीक, तो यहाँ पर देखिए पाँच दो सात एक आठ हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, चार दो छः हो जाएगा, तो आठ छः का अड़तालीस हो जाएगा। अब मैं आंसर नहीं बताऊंगा, आपको आंसर कमेंट करना है इसका। ठीक है, छः सौ इक्यावन गुणे तीन सौ पैंतालीस बराबर क्या आएगा। नेक्स्ट, यहाँ पर देखिए डायग्राम का क्वेश्चन है, क्या कह रहा है कि यहाँ आयत पुरुषों को, यानी जो आयत है कह रहा है कि ये पुरुषों को दर्शा रहा है, किसको, पुरुषों को। त्रिभुज शहरी को, ये त्रिभुज जो है ये किसको दर्शा रहा है, शहरी को दर्शा रहा है, तथा वृत्त शिक्षित को दर्शाता है, तथा ये वृत्त जो है ये किसको दर्शा रहा है, ये शिक्षित को दर्शा रहा है। ठीक, तीन चीज़ें हैं, एक आयत पुरुष को, त्रिभुज शहरी को और वृत्त शिक्षित को दर्शा रहा है। तो कह रहे हैं कितने पुरुष ऐसे हैं जो कि शिक्षित हैं लेकिन शहरी नहीं है।
शिक्षित है लेकिन शहरी नहीं, यानी शिक्षित पुरुषों वाला जो कॉलम है, जो घेरा हुआ है, जो कॉम्बिनेशन है शिक्षित पुरुषों वाला, वही हमें निकालना है, शहरी वाला नहीं। यानी पहले तो ये त्रिभुज वाला हिस्सा हमें ख़त्म कर देना है, त्रिभुज वाले हिस्से से हमें मतलब ही नहीं रखना है, क्योंकि त्रिभुज वाला हिस्सा शहरी के अंतर्गत आता है, तो उसमें जितने भी नंबर आएंगे वो सब शहरी से रिलेटेड रहेंगे। ठीक, बाकी बचा हुआ आयत और सर्किल, तो सिर्फ सर्किल वाला भी हमें नहीं लेना है और सिर्फ आयत वाला भी नहीं लेना है, हमें शिक्षित पुरुष लेना है, यानी जो सर्किल और आयत दोनों से घिरा हुआ हो। तो उसके लिए मैं कलर चेंज करके आपको दिखा रहा हूँ कौन सा हिस्सा है। देखिए ये वाला हिस्सा है और ये आपका हिस्सा है, यानी एक में तीन है और एक में दो है, बस जोड़ लीजिए, हो जाएगा आपका आंसर पाँच। Option A is the right answer. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर घड़ी का क्वेश्चन बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। क्या कह रहा है कि तीन और चार बजे के बीच का समय ज्ञात कीजिए जब घड़ी की सुइयां विपरीत दिशा इंगित करेंगी। कहने का क्या मतलब हुआ, जैसे तीन है और ये चार है, ठीक है, इन दोनों के बीच हमें वो स्थिति ज्ञात करनी है कि मिनट और घंटे की सुइयां एक दूसरे के विपरीत हो जाएं। तो अगर दोस्तों मान लीजिए कि मिनट की सुई, मिनट की सुई बारह पर है और घंटे की तीन पे, ठीक है, तो कब एक दूसरे के विपरीत हो सकती हैं? जब तीन से चार बजेगा तो इस तरीके से बारह वाली सुई आएगी घूमते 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 घूमते, तो यहाँ पर नौ पे आएगी तो एक दूसरे के विपरीत हो जाएंगी। लेकिन दोस्तों यहाँ पे मिस्टेक हो जाएगी। क्या, जब ये नौ पे आएंगी तो घंटे वाली भी सुई तो आगे बढ़ करके यहाँ तक चार के अप्रॉक्स पहुँचेगी, यानी पौने चार के आसपास। तो क्या होगी, फिर मिनट वाली सुई थोड़ा सा और आगे जाएगी, यानी अप्रॉक्स ऐसी स्थिति बनेगी। देखिए ऐसी स्थिति, यानी चार से थोड़ा सा पहले, यानी पचास उचास मिनट के आसपास की जो स्थिति होगी वहीं पे 180 डिग्री का एंगल बन जाएगा, यानी कि मिनट और घंटे की सुई एक दूसरे के विपरीत हो जाएगी। तो वो कैसे समय, राइट समय वो कैसे निकालेंगे, उसका तरीका समझिए। देखिए क्या होता है, जब बारह बजेगा, जब एक बजेगा तो मिनट वाली सुई किस पे होगी, बारह पे होगी, घंटे वाली सुई एक पे। लेकिन जब ज्यों ही दो बजेगा, मिनट वाली सुई को क्या करना पड़ेगा, पूरा एक राउंड मारना पड़ेगा, यानी पूरा साठ मिनट का सफ़र तय करना पड़ेगा मिनट वाली सुई को। मिनट वाली सुई को साठ मिनट की दूरी तय करनी पड़ेगी और घंटे वाली सुई को, आवर वाली सुई को आप कहेंगे कि पाँच मिनट की। मिनट वाली सुई साठ मिनट की जितनी दूरी तय करेगी जितने समय में, वहीं घंटे वाली सुई पाँच मिनट की ही दूरी, क्योंकि देखिए घंटे वाली सुई एक से दो पर आई और मिनट वाली सुई बारह से घूम करके फिर बारह पे पहुंची है। समझ में आ गई बात, यानी कि मिनट वाली सुई पचपन मिनट की अधिक दूरी तय करेगी। देखिए ये पाँच मिनट की करे साठ मिनट की, तो मिनट वाली सुई पचपन मिनट अधिक दूरी तय कर रही है कि नहीं, कितने घंटे में, एक घंटे में, वन आवर में कह सकते हैं या फिर साठ मिनट में कह सकते हैं। तो हमें ये निकालना है कि एक मिनट में मिनट वाली सुई कितनी अधिक दूरी तय करती है, तो आप कहेंगे साठ बटे में पचपन, यानी कि बारह बटे में ग्यारह। यही सारा खेला है बारह बटे में ग्यारह वाला, यही डायरेक्ट मैं लिख देता तो आपको समझ में नहीं आता, इतना समझाना था। <clears throat> अब यहाँ पर ये जो कंडीशन बन रही है तीन और चार बजे के बीच वाली, तो इसमें क्या होगा, जैसे इस तरीके से पहले तीन बज रहा है तो ये बारह पर जो सुई है बारह पे, ये जब तक आ करके पैंतालीस पर नहीं आएगी उसके बाद ही मामला सही होगा, पैंतालीस के पार होगा तभी से मामला सही होगा। तो पैंतालीस मिनट की जो दूरी अधिक तय कर रही है वही मामला हमें सेट करना है। तो एक मिनट में मान लीजिए बारह बटे में ग्यारह मिनट की दूरी तय कर रही है मिनट वाली सुई, तो पैंतालीस मिनट में कितनी अधिक दूरी तय करेगी, बस वही पैंतालीस का इसमें गुणा कर देना है, मामला सही हो जाएगा। तो यहाँ पर बारह पाँच साठ, बारह चौक अड़तालीस, छः चौवन, ठीक, बटे में ग्यारह, ग्यारह चौको चौवालीस, ग्यारह नौ निन्यानवे, एक बटे में ग्यारह, यानी कि उनचास से एक बटे में ग्यारह मिनट पर, उनचास से एक बटे में ग्यारह मिनट में मिनट वाली सुई जब जाएगी तो घंटे वाली सुई के एकदम सीधे सीध हो जाएगी, यानी कि इसमें क्या करना है, सिर्फ तीन जोड़ देना है, यानी तीन बज के, क्योंकि तीन और चार बजे के बीच में कह रहा है, तो तीन बजकर उनचास से एक बटे में ग्यारह मिनट पर जब जाएगी घड़ी की सुई तो एक दूसरे के घंटे और मिनट वाली सुई एक दूसरे के विपरीत होगी। Option A is the right answer. मजा आई होगी। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पर एज प्रॉब्लम का क्वेश्चन है, कह रहे एक्स तथा वाई की वर्तमान आयु का अनुपात है तीन संबंधित चार का। कह रहे एक्स और वाई दो बंदे हैं जिनकी वर्तमान आयु यानी आज की मौजूदा आ, वा, जो आ, आयु है उसका अनुपात तीन संबंधित चार का है। कह रहा है छः वर्ष पहले एक्स की आयु, क्या कह रहा है, छः वर्ष पहले, यानी कि अगर वर्तमान आयु एक्स थी तो छः वर्ष पहले कितनी होगी, एक्स माइनस छः होगी। कह रहा है कि वर्तमान एक्स छः वर्ष पहले एक्स की आयु छः वर्ष बाद वाई की आयु, छः वर्ष बाद वाई की आयु कितनी हो जाएगी, वाई प्लस छः हो जाएगी। का अनुपात, कह रहा है का अनुपात एक संबंधी एक का है, यानी एक संबंधी एक का है, यानी कहने का मतलब अगर छः वर्ष पहले एक्स की आयु पंद्रह वर्ष रही होगी तो छः वर्ष बाद वाई की आयु पंद्रह होगी, क्योंकि दोनों का अनुपातिक मान बराबर है, यही कहने का इसका मतलब है। तो अब इन दोनों की आयु में अंतर कितना होगा, देखिए अनुपातिक अंतर इन दोनों का तीन और चार का कितना है दोस्तों, सॉरी तीन संबंधित दो है, तीन संबंधित दो है, ये यहाँ पर मिस्टेक हो रही थी, देखिए यहाँ पर तीन संबंधित दो है, तो यहाँ पर अनुपातिक अंतर कितना आ रहा है, एक यूनिट का, देखिए एक यूनिट का, एक यूनिट का आ रहा है कि नहीं, तीन में से दो को घटाएंगे अनुपातिक अंतर दोनों का एक यूनिट का आएगा। तो यहाँ पर आयु का अंतर कितना आएगा, देखिए एक्स माइनस छः, यानी कि छः वर्ष पहले एक्स की आयु जितनी रही होगी और छः वर्ष बाद वाई की आयु जितनी रही होगी, छः वर्ष बाद इस तरीके से समझते हैं, जैसे जैसे मान लीजिए कि छः वर्ष पहले एक्स की आयु छत्तीस रही होगी, कितनी, छत्तीस रही होगी, आ, तो छः वर्ष बाद वाई की आयु भी छत्तीस रही होगी, तो इन दोनों में कितना अंतर होगा, ये छः वर्ष पहले की बात कर रहा है, ये छः वर्ष बाद की बात कर रहा है, तो यही जो छः वर्ष पहले और छः वर्ष बाद का गैप है वही तो इनकी आयु में अंतर होगा। इनकी आयु में कितना अंतर होगा, तो छः प्लस छः बारह वर्ष का अंतर होगा कि नहीं होगा, जैसे जीरो इधर, जीरो बीच में ले लेते हैं, छः इधर है और छः इधर है, इस छः से इस छः तक पहुंचने के लिए कितनी दूरी आपको तय करनी पड़ेगी, बारह की दूरी तय करनी पड़ेगी नहीं, क्योंकि ये माइनस छः में है, ये प्लस छः में है, तो दोनों के बीच का अंतर बारह वर्ष होगा, यानी कि इनकी आयु के बीच का जो अंतर आएगा वो बारह वर्ष का आएगा, क्योंकि छः वर्ष पहले और छः वर्ष बाद दोनों की आयु सेम हो जाती है, तो छः और छः बारह वर्ष का अंतर होगा। अनुपातिक अंतर हमारा निकला हुआ एक यूनिट और इनकी आयु का अंतर निकल रहा है बारह वर्ष का, यानी एक का मान बारह है तो एक से तीन के मान के बराबर है, तो एक्स की आयु कितनी हो जाएगी, एक्स की आयु तीन गुणे बारह हो जाएगी, यानी कि बारह तीन छत्तीस हो जाएगी। और ऐसी ही वाई की आयु कितनी हो जाएगी, इसका अनुपातिक अंतर, अनुपातिक मान दो है तो दो गुणे बारह यानी चौबीस हो जाएगा। अब क्वेश्चन देखिए आगे क्या कह रहा है, छः वर्ष बाद एक्स की आयु, छः वर्ष बाद एक्स की आयु और छः वर्ष पहले वाई की आयु का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो छः वर्ष देखिए एक्स की आयु कितनी निकली है, छत्तीस, ठीक है। कह रहा है कि छः वर्ष पहले, छः वर्ष बाद एक्स की आयु, छः वर्ष बाद एक्स की आयु कितनी हो जाएगी, छः जोड़ देंगे बयालीस हो जाएगी। और ऐसी वाई की आयु निकली है चौबीस, और कह रहा है कि छः वर्ष पहले वायु की आयु, छः वर्ष पहले वाई की आयु कितनी हो जाएगी, इसमें से छः घटाएंगे तो आप कहेंगे अट्ठारह हो जाएगी। अब इनका अनुपात पूछ रहा है तो बयालीस से संबंधित अट्ठारह बनाएंगे और देखिए जिससे कटा काट देंगे, छः से कटा छः सात बयालीस, छः के अट्ठारह, यानी कि सेवन संबंधित थ्री आ रहा है। कोई दिक्कत यहाँ तक, कोई कोई परेशानी हुई? देखिए अपोजिट दिया था कि छः वर्ष पहले एक्स की आयु और छः वर्ष बाद वाई के अनुपात एक संबंध एक का, लेकिन क्वेश्चन क्या कर रहा है, उलट दिया, छः वर्ष बाद एक्स की आयु और छः वर्ष पहले वाई की आयु का अनुपात ज्ञात कीजिए, तो आपने निकाल लिया तीन संबंध सात संबंध तीन, option C is the right answer. इस तरीके से अनुपात, देखिए इसमें जो आ, आ, आयु का अनुपातिक अंतर, अनुपातिक अंतर और आयु का अंतर, सिर्फ यही दोनों मैच जहाँ पे कर गया आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया। यही सबसे शानदार इसकी ट्रिक होती है। नेक्स्ट कैलेंडर का क्वेश्चन है, कह रहा है यदि 9 सितंबर 2011 को शनिवार था तो 9 सितंबर 2007 को सप्ताह का कौन सा दिन होगा। देखिए 9 सितंबर, 9 सितंबर 2011 को कह रहा है क्या है, शनिवार है, क्या है, शनिवार। तो दोस्तों ये पीछे जा रहा है, 2011 से 2007 में जा रहा है। अगर ये 2011 से 2012 में जाता और सेम डेट 9 सितंबर की बात करता, सेम सप्ताह, सेम दिन और सेम महीने की बात हो, तो ऐसी कंडीशन में एक महीने जो दिन दिया रहेगा उसमें दिन, उसमें एक जोड़ देंगे, यानी शनिवार में एक जोड़ देंगे तो आपका क्या हो जाएगा, अगला रविवार आ जाएगा। एक चीज़ और नोट करना है, अगर ये आपका लीप ईयर है, लीप ईयर है और उसमें फरवरी क्रॉस कर जाए, जैसे 9 सितंबर है तो फरवरी क्रॉस करके ही जाएंगे सितंबर में, और साथ साथ लीप ईयर 2012 क्या लीप ईयर है, चार जो चार से कटे और 400 से कटे वो लीप ईयर होता है, आपको पता है, तो चार से कट रहा है, देखिए चार पाँच बीस चार तीन बारह, तो दोस्तों ये लीप ईयर रहेगा तो इसमें एक के बजाय दो जोड़ेंगे क्योंकि फरवरी उसमें उनतीस का दिन हो जाता है, इसीलिए जब फरवरी उसमें मिल करके क्रॉस करेगी तब दो जोड़ेंगे, तो ये भी शर्त है, सारी चीज़ें ध्यान से सुनिए। तो अब समझ में आ गया। लेकिन अगर यही उल्टा घटते हुए क्रम में जाएंगे तो यहीं पे प्लस की जगह माइनस कर देंगे। जैसे 2011 से हम लोगों को जाना है 9 सितंबर 2007 में, ठीक है, तो हम जोड़ लेते हैं दिन क्या महीना क्या साल हो रहा है, तो सात, देखिए एक सा, सात में एक जोड़ेंगे फिर 2008 होगा, इसमें भी एक जोड़ेंगे 2009 होगा, इसमें भी एक जोड़ेंगे उसके बाद 2010 हो जाएगा, इसमें भी एक जोड़ेंगे, चार जोड़ेंगे नहीं, बिल्कुल नहीं जोड़ेंगे, क्यों? क्योंकि यहाँ पर 2008 लीप ईयर हो गया है तो इसमें हम दो जोड़ेंगे, लीप ईयर वाले में दो जोड़ेंगे। देखिए 2011 से हम जाएंगे 2010, 2009, 2008, 2007 में तब ना पहुंचेंगे, तो क्या करेंगे इन सबको जोड़ लेंगे तो हो जाएगा पाँच। अब क्या करेंगे, शनिवार में हम पाँच घटाएंगे, क्या करेंगे, क्योंकि यहाँ पर उल्टी दिशा में जा रहे हैं तो हमें घटाना है, जोड़ना नहीं है, तो शनिवार में पाँच घटा लीजिए। देखिए शनि से पहले आपका शुक्र आएगा, उसके बाद बृहस्पति, उसके बाद ये, ये सोमवार आएगा, क्या आ जाएगा आपका सोमवार, option C is the right answer. Next डाइस का क्वेश्चन कह रहा है किसी ब्लॉक को नीचे चार आकृतियों में दिखाए गए अनुसार उसके छह फलकों को पीला, लाल, काला, नारंगी, गुलाबी और नीले पेंट किया गया, यानी कि एक ही डाइस के ये चार प्रारूप दिए गए हैं और चारों को छह कलर से, यानी एक ही को किया गया उसको चार प्रारूप दिए गए हैं, तो छह फेसेज रहते हैं आप जानते हैं डाइस में, आ, उसमें उसको जो है लाल, काला, नारंगी, पीला, गुलाबी और नीला पेंट किया गया है। कह रहा आकृति तीन में लाल के ठीक सामने कौन सा रंग होगा। आकृति तीन यहाँ पर दिख रही है तो इसका लाल के विपरीत पूछ रहा है, तो लाल के बगल में देखिए इसके बगल में जो कलर होगा तो वो उसके विपरीत होगा नहीं, जैसे लाल के बगल में गुलाबी है, लाल के बगल में पीला है, गुलाबी और पीला, ठीक, तो गुलाबी पीला होगा नहीं, ऑप्शन में देखिए गुलाबी है और पीला है, ये दोनों होगा नहीं। अब नारंगी नीला बचा हुआ उसमें कौन सा होगा, देखिए और लाल वाला दिया हुआ है, यहाँ पर भी लाल है, तो लाल के बगल, बगल में यहाँ पे नारंगी दिया हुआ है तो नारंगी भी नहीं होगा क्योंकि नारंगी इसके बगल में है, विपरीत होगा नहीं। इसी तरीके से इसके बगल में काला भी दिया हुआ है, तो काला चूंकि ऑप्शन में है नहीं, बचा हुआ आपका नीला है, एक ही बचा हुआ है तो नीला ही हर हाल में होगा। तीन तो जब गलत हो गया तो चौथा तो ऑटोमेटिक आंख बंद करके आपको टिक लगानी है। समझ में आ गई बात। नेक्स्ट वेन डायग्राम करें, कैप्सूल, इंजेक्शन, एंटीबायोटिक दवाएं, तीन नाम है, तीन तो हम ऐसे सर्किल बनाएंगे, एक का नाम कैप्सूल देंगे, एक का नाम इंजेक्शन देंगे, एक का एंटीबायोटिक दवा ए दे देंगे, ठीक है। अब हमें देखना है इनमें किस टाइप का रिलेशन होता है। देखिए कैप्सूल खाने वाली दवा होती है जो कि एंटीबायोटिक दवा होती है, इंजेक्शन क्या होती है, इंजेक्ट करने वाली होती है नसों में, ये भी क्या होती है दोस्तों, एंटीबायोटिक दवा होती है। दोनों एंटीबायोटिक दवाएं, लेकिन एक खाने वाली है, एक नस के द्वारा लेने वाली है, तो दोनों अलग अलग एंटीबायोटिक दवाएँ होती हैं, इनमें कोई रिलेशन नहीं होता, ठीक है। भले एंटीबायोटिक दवा होती है लेकिन इनका फॉर्म अलग होता है, लेकिन दोनों होती हैं क्या, एंटीबायोटिक दवा यानी ए होती हैं। इस तरीके का diagram, option C is the right answer. Next, यहाँ पर त्रिभुज का संख्या पूछ रहा है, दी गई आकृति में कितने त्रिभुज हैं, दी गई आकृति में त्रिभुज की संख्या कितनी है। वायरल क्वेश्चन है, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। जैसे इस टाइप का फिगर है, इस टाइप का, तो कितने त्रिभुज होंगे, आप कहेंगे एक दो, दोनों को जोड़ लेंगे तीन, तीन त्रिभुज आग बंद करके। अगर इसमें मैं यहाँ पर एक और आधार बना दूँ तो एक आधार बनने की वजह से इससे भी तीन त्रिभुज बनेंगे। कैसे बनेंगे, देखिए इस वाले में, इस वाले में ध्यान दीजिए यहाँ पर, ठीक सेम टू सेम वही फिगर बन गया। फिर यहाँ पर वही काम करना है। देखिए यहाँ पर अगर आप देखते हैं तो देखिए ये एक आधार है, ये सेम ऐसा ही फिगर बना हुआ है, यानी कि तीन इसकी वजह से, तीन इसकी वजह से, छठ हो गए। चलिए इसे विपरीत वाला देखते हैं, उल्टा वाला, ऐसा ही सेम फिगर उल्टा में भी बन रहा है। देखिए ये, ये उल्टा भी बन रहा है, इसमें भी तीन तीन छः हो जाएगा, तो छः छः बारह हो गया। कितना हो गया, बारह हो गया, उसको काउंट किए रहेगा और बाकी इसको समझ में आना अभी आएगा। और कितने हैं, बारह हो चुका है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर अंदर की साइड में एक ये और एक ये, दो ठैये बन गए, बारह दो चौदह हो गया। चलिए अब यहाँ पर आते हैं हम, पंद्रह सोलह सत्रह, सेम इधर भी होगा, अट्ठारह उन्नीस बीस, ठीक बीस हो गया। अब देखिए बड़ा वाला ये इक्कीस बाईस, इसी तरीके से आप इधर भी देखिए तेईस चौबीस, चौबीस, option B is the right. Next यहाँ पर देखिए हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्या कह रहा है कि चार विकल्पों से पता लगाएं कि पारदर्शी सीट को बिंदीदार रेखा पर मोड़ा जाता है तो पैटर्न कैसा दिखाई देगा। यानी कि इस यहाँ से पहले मोड़ेंगे ऐसे, ठीक, उसके बाद लास्ट में यहाँ से मोड़ेंगे ऐसे। तो ऐसे मोड़ने पर कैसा दिखाई देगा, ये ऐसे नहीं मोड़ेंगे बल्कि इस तरीके से घुमाएंगे, ये आपका एक पैटर्न में मोड़ते हैं, ठीक है। तो कैसा दिखाई देगा हमें वही पता करना है। चलिए पता करते हैं अभी। देखिए जब इसको हम ऐसे बिंदीदार यहाँ से मोड़ना है, बिंदीदार मोड़ पर से जब मोड़ेंगे तो ये आपका पलट करके सेम टू सेम ऐसा ही दो बनेगा, उल्टा इस टाइप का दो। और इसको जब हम पलटा करके इस वाले पे बैठाएंगे तो सेम टू सेम ये भी जा करके ऐसे ही पलट करके ऐसे इस पे बैठ जाएगा, इसी पे सेम टू सेम जा करके फिट हो जाएगा। अपने माइंड में सोचिए दोस्तों, अपने दिमाग में चित्रों को बनाइए, इसको हम ले जा करके बैठाएंगे सेम टू सेम इस पे बैठेगा, और इसको ले जाकर बैठाएंगे सेम टू सेम पलट करके, देखिए पलट करके उसी पे जा करके सेम टू सेम बैठ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, फिगर गड़बड़ नहीं होगा। चलिए इतना हो जाएगा तो ये खत्म हो जाएगा, सिर्फ आपका ऊपर वाला ये बच जाएगा। अब फिर यहाँ पे बिंदीदार से जब इसको ऐसे मोड़ेंगे तो ये भी सेम टू सेम ऐसे जब देखिए घुमा करके देखिए एकदम ऐसे ही इस पे जाके बैठेगा, यहाँ पर भी कोई जटिलता नहीं आएगी बल्कि ऐसे ही बन जाएगा, सिर्फ कोई दिक्कत नहीं होगी। तो इस टाइप का फिगर सिर्फ ऑप्शन ए में दिख रहा है, बाकी ये तो वैसे भी अगर देखते तो ये ऐसा कभी ज़िंदगी में नहीं बनता, ये भी नहीं बनता, ये भी नहीं बनता, कभी भी ऐसा बन नहीं सकता। अगर इधर का भी घुमाएंगे तब भी, इधर का भी घुमा दे तब भी नहीं बनेगा, इधर का भी घुमा दे तब भी नहीं बनेगा। इस टाइप से दो दो घूमेगा नहीं, ऐसे दो घूमेगा नहीं, ऐसे दो घूमेगा नहीं। समझ में आ गई बात। चलिए option A is the right answer. चलते हैं अगली तरफ। यहाँ पर नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दर्पण प्रतिबिंब का, इसकी लॉजिक को थोड़ा समझ लेते हैं। देखिए दर्पण प्रतिबिंब में होता क्या है, जैसे आर है ये क्या करेगा, लेफ्ट टू राइट अपने आप को रोटेट कर देगा, यानी आर ऐसे हो जाएगा, इतना तो आपको पता है। लेकिन यही अगर तीन चार चीज़ें दी हो, जैसे ई बी आर है, तो क्या ये आपका ऐसे बन जाएगा ई बी आर? बिल्कुल नहीं, ये गलत हो जाएगा। पहले ये पूरा रोटेट करेगा, अगर शब्द के रूप में दिया हुआ पहले आर बी ई ऐसे घूमेगा, ठीक है, उसके बाद फिर अपनी जगह पर ये लेफ्ट टू राइट ऐसे घूमेंगे, यानी आर बी ई। अब ये आपका सही आंसर हुआ। तो ये जो लॉजिक कंसेप्ट काम करती है, ये आपका जो है संख्या हो एक से लेकर के अनंत तक, उस पर भी ये काम करेगी। इस टाइप का चित्र वाला उस पर भी काम करेगी, क ख ग घ के रूप में अक्षर वाला उस पर भी काम करेगी, अल्फ़ाबेट सब पे काम करेगी ये लॉजिक कंसेप्ट। ऐसा नहीं कि सिर्फ इस पे काम करती है। चलिए यही कंसेप्ट हम लगाते हैं इस फिगर में और फटाफट इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए क्या होता है, बीच वाली जो चीज़ रहेगी वो कभी भी चेंज नहीं होती फिगर में, हमेशा ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर दो तो सर्किल बना हुआ है अंडाकार, इस तरीके से एक है, एक इसके नीचे इस तरीके से एक है, ठीक है। तो ये थोड़ा कट रहा है, इसको मैं ऐसे बनाऊँ कटे पिटे ना, इस तरीके से बना दिया हमने, ठीक है। दो तो यहाँ पर सर्किल बना हुआ है, एक छोटा एक बड़ा। अब यहाँ पर होगा क्या, देखिए ये जो मुख है ये घूम करके इधर आ जाएगा, लेफ्ट टू राइट हो जाएगा। इसी तरीके से ये आंख दाहिनी साइड में है तो ये आंख क्या होगी, बाईं साइड में आ जाएगी। लेकिन ये जो बीच वाला हिस्सा है वो बीच ही में रहेगा, ये लेफ्ट जाए राइट जाए तब भी बीच में तो बीच ही में रहेगा। और ये इसकी जो पूंछ दिख रही है पूंछ नुमा, वो इस साइड के बजाय आपकी क्या होगी, इस साइड आ जाएगी। अब ये आपका बन गया, तैयार हो गया। देखिए तो कहाँ है, ऑप्शन ए में मुझको दिख रहा है, बाकी कहीं नहीं दिख रहा है। तो दोस्तों उम्मीद है कि वीडियो पसंद आएगी। मिलेंगे ऐसे शानदार धमाकेदार के साथ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।